Hello my all lovely students, I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं, पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, आज का जो लेक्चर है वो है कंप्यूटर का, क्लास फर्स्ट का चैप्टर थर्ड आज शुरू होगा कंप्यूटर का, ठीक है। इसके पहले दो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, जिसका वीडियो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। आप चैनल को विजिट करिएगा, प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको चैप्टर फर्स्ट और चैप्टर सेकंड मिल जाएगा, ठीक है। आज हम लोग पढ़ेंगे parts of a computer chapter third, computer के भाग, ठीक है। कंप्यूटर के कई सारे भाग होते हैं जिससे मिलके कंप्यूटर बना होता है, उसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं chapter. As we have different parts in our body, a computer too has many parts. जैसे हमारी बॉडी में, हमारे शरीर में कई सारे पार्ट होते हैं, ठीक है, उसी तरीके से कंप्यूटर में भी कई सारे पार्ट्स होते हैं, ठीक है। Each part is use to do a different job. इसका हर पार्ट, हर भाग कंप्यूटर का अलग-अलग काम करता है, ठीक है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। Main parts of a computer. Compute एक कंप्यूटर का मुख्य भाग देखते हैं कौन कौन सा कंप्यूटर का मुख्य भाग है। A computer is made up of the following main parts. Computer Jin parts से मिलके बना हुआ है वो नीचे दिए गए हैं। ये है आपके पार्ट्स जिससे मिलके कंप्यूटर बना हुआ है, ठीक है। सबसे पहले क्या है, मॉनिटर। ये है आपका मॉनिटर। ये जो ये कंप्यूटर की स्क्रीन हम देखते हैं ना, ये क्या होता है, मॉनिटर। इसे हम क्या बोलते हैं, ये जो है कंप्यूटर, ये है आपका मॉनिटर। और उसके बगल में एक जो बॉक्स रखा रहता है वो क्या होता है, CPU बॉक्स, ठीक है। और ये जो जिससे हम टाइप करते हैं उसे हम कहते हैं कीबोर्ड। और यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स होता है जिसे हम कहते हैं माउस, ठीक है। एक बार अच्छे से आप लोग पिक्चर देख लीजिए। ये है मॉनिटर जिसमें स्माइल कर रहा है कार्टून, ठीक है। और ये है आपका CPU, और ये है कीबोर्ड जिससे टाइपिंग करते हैं, और ये एक छोटा सा होता है माउस, ठीक है, जिसे कंप्यूटर पे वर्क करते हैं। चलिए देखते हैं मॉनिटर क्या है। ये है आपका मॉनिटर। ये क्या है आपका monitor. A monitor looks like a television. Monitor कैसा दिखता है, जैसे टेलीविज़न, जैसे टीवी है वैसे ही मॉनिटर दिखता है, ठीक है। Whatever we draw or type can be seen on the monitor. जो भी हम पिक्चर ड्रॉ करते हैं या कुछ भी वर्ड हम टाइप करते हैं उसे हम मॉनिटर पे देख सकते हैं। यहाँ पे शो होता है ना, अगर हम कंप्यूटर में कुछ टाइप करते हैं या कोई पिक्चर ड्रॉ करते हैं तो यहाँ स्क्रीन पे दिखता है ना। हम्म, चलिए आगे देखते हैं। We can We can watch movie and cartoon on the monitor. हम मॉनिटर पे यानी इस पे मूवीज़ देख सकते हैं, कार्टून देख सकते हैं, सॉन्ग सुन सकते हैं, बहुत सारा काम हम कंप्यूटर पे कर सकते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं ब्रेन बॉक्स में क्या है। <clears throat> Monitor is also called VDU, visual display unit. Monitor को विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहा जाता है, यानी ये जो मॉनिटर है इसको हम VDU भी कहते हैं। इसका फुल फॉर्म है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं CPU बॉक्स। मॉनिटर के बगल में एक बॉक्स रहता है ना, ये है आपका CPU बॉक्स, ये है CPU बॉक्स। ठीक है, ये क्या करता है देखते हैं। Inside the CPU box there is a CPU. CPU stands for Central Processing Unit. Inside the CPU box there is a CPU. CPU box के अंदर क्या होता है? CPU होता है। ठीक है, और CPU का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, CPU का full form central processing unit. The CPU is the brain of a computer. Computer का दिमाग किसे कहते हैं? CPU को। CPU को कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं। It helps a computer to think and write according to the given words. It helps a computer, ये कंप्यूटर की मदद करता है थिंक करने में, राइट करने में, according to given word. Computer अपने मन से नहीं सोचता है बच्चों, जो हम वर्ड, जो इंस्ट्रक्शन हम कंप्यूटर को देते हैं उसके अकॉर्डिंग जो प्रोसेस होता है वो किसके द्वारा होता है, उसमें हेल्प कौन करता है? CPU करता है। ठीक है, हम कंप्यूटर में कुछ भी सर्च करते हैं तो प्रोसेस होता है, उसमें जो हेल्प होती है वो CPU करता है। ठीक है बच्चों, आज के लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम कीबोर्ड, माउस, ये सारी डिवाइस के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, और प्रीवियस जो आप लोगों ने चैप्टर नहीं देखा है उसे आप लोग ज़रूर देख लीजिए। ठीक है, thank you so much for listening me. और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है, क्योंकि आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट यहाँ होने वाला है। ठीक है बच्चों, be happy, stay healthy, bye bye, have a good day.